कि इस बाल मंदिर के इस यूट्यूब चैनल पर आप सबका एक बार फिल से हार्डिक सवागत हैं आज हम जो टॉपिक शुरू करने जा रहे हैं वह है एल्डिहाइड और किटॉन दोनों का विर्चान यानि दोनों को बनाने की विदियां लेकिन इसमें क्या है ना दो पैटन पहला पैटन ऐसा है जिसके अंदर हम कोई भी रियक्षिन लेंगे तो उस रियक्षिन के अंदर हमें एल्डिहाइड और किटॉन दोनों प्राफ्त होंगे ठीक है ना इसलिए इसका ना विदिया एल्डिहाइड और किटॉन दोनों का एक साथ विर्चन और इन विदियों क कि बाद हम जो आगे लहेंगे वहां होगा एडियाइड और की टॉन का अलग अलग प्रकार से निर्माट किस प्रकार से किया जाता है तो आज हम प्रुवाद करने जा रहे हैं इसकी तो इसकी सबसे पहली विदी जो है ना वो है फर्स्विदी अपन लेते हैं एल्कोहल का अक शुआक करन की जब बाद आती है तो इसकी अंदर हम दोनों लिए लेंगे लेकिन इसमें आपको पहले उत्प्रेरग बता देता हूँ रहीत है ना कोई भी कृश्या में उत्प्रेरग प्रेग लेते हैं तो आप पहले भी बताया दबा मतना जैता है लेह को किसी को प्रेज़ के अंदर एक तो आपको ध्यान होना है अम लिए के टू सी आर टू ओ सेवन यह पोटेशियम डाइड क्रोमिक ठीक है या इसके अलावा हम ले सकते हैं जलियर या चारियर जलियर या चारियर के एम एनोफोर पोटेशियम पर मेंगनेश ठीक है अब यह दोनों मुख्य रूप से उत्रेरत का दारी करते हैं इन अभिक्रियाओं के अंदर तो देखो एल्गोहल हमने लाफ लेक्चर के अंदर भी पढ़ा था एल्गोहल जो होता है वतलब इसी और्ग टूव डिग्री अल्गोहल और तरी डिग्यर अलकोहल थ्क है तो यहाँ पर हम जो ले रहे हैं इसके अंदर पहला बीतले जो और यह दिचरिक फाल नहें आपको फ्राश्मी के खल我知道 कम एक ठीक है और डूसरा उकल कह्रें और दुद्यक एलकोहल का अपकिरन करेंगे तो प्राफ्यक एलकोहल का अपकिरन करते हैं किसके परिवर्तित होंगे एल डी हाइड में यह बनाएंगे बनाते हैं तो कि बनता है हैं जिसके अंदर परिवर्तित होंगे कि टाव्र में परिवर्तित होते हैं यानि प्राग है कि अंदर जैसे हैं आप जया रहे आप पर आप में क्यों है वह उस कार्वं से चुड़ा रहता है यानी आतों है तो यह वन डिग्री अब हम क्या गरते हैं ऑक्सी करन के अंदर ओक्सीजन लिखी जाती है है ना अब आवक्त्रे रख उन दोनों में से कोई भी एक बता तो जिसे हमने यहां लिए क्या लिए क्या लिखा के टू या टू ओस्ते हैं अब दिखो आप जब यह इस तरह की अभिक्रियाएं होती है तो इसमें क्या दिहां लगना है कि यहां से ओएस लीजिए आप कौन सा तो ले नहीं है और जिस स्कारबंग से ओएस समुझ जुड़ा हुआ है उस स्कारबंग से एक हाइड्रोजन परमानों तो यहां से एक हैच लो इसका और वह यह यह मिलके क्या बना लेंगे स्कारबंगे एक हाइड्रोजन इसका अब पिछे देगो क्या रहा है और यहां से एक हैच अब ऑक्सिकरर का जो ऑक्सिजन है वह इस कार्बंग से जुड़ेगा तो यह बनाएगा आर ती एच पो अब यह सी एच जो समुझ कौन सा होता है यह प्राव दुआ इसके अंदर एंडी हाइड फिक है अब आप दारव लिख सकते हो लिखना चाहो तो यह सी एक्स थ्री सी एच टू ओ है यह एथेनॉल है ठीक है अब इस एथेनॉल का हमने क्या किया ऑक्सिकरर्ण किया पुत्प्रण यह ले लिया के टू सी आर्टू औ गोड़ी है अब इस टू कहां से ओफ इसका एच इसका और प्लस यह टू अब पीछे देखो च्छी एच च्छी एक और एक ऑक्सिजिन कौन सा अप्सिकररण वाला एक तो यह बनता है एक तेल्डी हाइड क्या बनता है एक और एक इसके वन डिग्री एल्पाइड की रिया या प्राफ्व गैलकॉल अब नेजिए जित्यक एलकोहल का हम उदारन लेते हैं तो दीको यह तो बंदा इसमें एड्याइड प्राक होते हैं अब इसमें क्या होगा जुद्यक में यह यह उस कारवन से जड़ा होगा जिसमें दो कारवन आगे श्रेंचना में जुड़े हो जैसे इसी के साथ में दो जैसे आर और और को इसमीं जुड़ती है अब इसमें एक सेड़ता कम है तो एच आगे हैं अब यह है टू लिए अब उत्प्रेरा के लोग ऑक्सिकरन करते हैं किसकी उपस्तिती में हैं तो यह अम लिए अब देखो ओएच इसका और एक हाइडरोजन इसका ले लिए तो एच तो सिद्धा अट रहा है अब एच तू आपने हटा दिया है ना तो इस कारवन की दो सेटाय कम हो जाएगी कैसे देखो एच और और ज़टा है तो आर पी और आर अब एच अच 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 आप कार्वन के साथ में ये अक्सीजन नमीशा किसे जूटी है डबल बॉंड से जूटी है तो ये बन गया इसके अंदर ऑनसायोगिक की टॉन तो वांड़ी अल्कोहल जो होते हैं वांड़ी अल्कोहल का आक्सिगरन करते हैं तो क्या प्राप्त होते हैं अटी हाइड और तो इसे हम क्या करते हैं क्या प्रापत होते हैं ठीक है तो आप इसका स्क्रीन सॉट ले लो फिर हम आगे लेते हैं इसके उधारण अब देखो आप जुट्यक एलकॉल का उधारण ले लेता हुए यहां से चलिए अब जुट्यक एलकॉल के लिए अब इक्रिया तो यह रिष्णी है आपको लेकिन क्या करना है देखे अब जिटेकर अब दुट्यक आप तो इसको बोलते हैं आइसो प्रॉपिल अल्कॉल क्या नाम देते हैं आइसो प्रॉपिल अल्कॉल अब आप इसका ऑक्सी करन कर रहे हो किसकी उपस्तिती में हमली है के टू की आटू ओ सेवन अब क्या अटा ना है एस्टू कि एस्टू अटा तो थी एस्ट्री थी यह तो वही रहेंगे यहां से एस्टू हटते ही डबल बॉंड ओ प्लस एस्टू तो यह क्या प्रात तो यह इसका मतलब कौंचा इस अभिक्रियां का उधारणी है इसको अपन उधारण के अंदर ले सकते हैं तो टू डिद्री अलकॉहल के बारे में बतायाएगे अब क्या होता है इसमें एक पॉइंट दिया गया है वह यह है कि अगर हम इन अलकॉहल का ऑक्सी करन करते हैं और ऑक्सी करन करते हैं अगर पाद अलक नहीं किया पॉइंड होते हैं यह जादा से जदा महत्रा या लब्दि प्राफ तो उसके लिए उत्प्रेयरब को चेंज किया जाता है ठीके ना और यही सवाल बोर्ड के अंदर पूछा गया है एक दो बार ठीके ना अब इसी के अंदर पॉइंट है अपना इसका इसमें कि यदी यू लिख सकते हैं इस क्रिया में आप लिखते जाना साथ साथ में इस क्रिया में एल्डी हाइड आगे सोतह अक्षिक्रत होकर सोतह अक्षिक्रत होकर और किसमें कार्बॉक्स लिख अमल में कार्बॉक्स लिख कार्बॉक्स लिख अमल में बदल जाते हैं इसलिए बदल जाते हैं अच्छा एल्डी हाइड से एल्डी हाइड की अधिक मात्रा में लब्दी लब्दी मतलब यह सकता है लब्दी बहुत जादा मात्रा में इसके लब्दी प्राप्ट करने के लिए इस क्रिया में पीश्टी सी उत्प्रेरग क्या नाम है पीश्टी सी ठीक ना इसको अलग लग देते हैं किशटी सी चाह अब क्या जाता है प्योग किया जाता है मिइसका अब प्योग करते हैं तो नियुकि दिए रिखे रहें कौन सी आप सी एक्टू कुम सा है बंड डिग्री अल्कोहल ठीक है इन डिए अब ऑफ रहेते लिए तो यह किए प्रे रख लिया पीज़ी शीडिया ओशिजन निया ए तो इसके शुच्ब बना तो यह है लेकिन इसकी मात्रा आगे वाले जो पहले वाले अभी रहते इसके तुम्ला में अधिक प्राप्स होती है और दूसरा हम जब यह उत्प्रेदक साथ में लेते हैं तो यह आगे वापस ऑक्सिक्रत होकर नहीं तो क्या होता है लेकिन यह उत्प्रेदक मिलाया तो यह परिवर्तित नहीं होगा तो आपको यह इस्तती इसमें धिशान में रखने हैं अब यह PCC क्या है तो देखो PCC पी का मतब होता है अब इसका पूरा नाम है और इसका जब शूतर लिखते हैं तो सूत्र लिखा गये आपके पूरा पूरा नाम पूछा जाता है कि पूरा नाम क्या है इसको बताईए आप तो यह हमें ध्यान में रखना है लेकिन हमें तो बनाना है और जब आप कार्बॉक्स लिक बनाने की बढ़ोगे तब यहीं विदियों के कार्बॉक्स लिक अमने बनाने की विदियों तो आप इसका स्क्रीन सोट लो और अब इसी के अंदर अब एक मुख्य और अपन अभी किया लेते हैं इसी के अंदर है वह आपनोयर ऑक्सिकरन ऑपनोयर ऑक्सिकरन की नाम से जाने जाती है और इस ऑपनोयर ऑक्सिकरन में भी आपको उस्त्रेयक का नाम ध्यान लतना है ठीके ना चलो आगे आता है आपनोयर ऑक्सिकरन यह थोड़ा इंपोर्डेंट अभी कि रिया है आपनोयर आपनोयर देखो ऑक्सिकरन ठीके इसमें क्या होता है टू डिग्री अल्कोहल जो होते हैं टू डिग्री अल्कोहल का ओक्सिकरन अब टू डिग्री अल्कोहल का क्या करते है अपनोयर अक्सिकरन करते हैं ऑक्सिकरन एसे टॉन के आधिक्ये में इसके एसे टॉन पे आधिक्ये में ऐसी टॉण जो होता है ना ऐसी टॉण के आधिके में और उत्प्रेड़क ध्यान केगा उत्प्रेड़क ऐलुमिनियम त्रत्यक वित्व साइड की उपर स्थिती में किया जाता है हमें किया जाता है अब देखो अबिर्या बहुत ही सिम्पल अबिर्या है हमें पहले लेना एक टूडिग्री एलकॉल तो अभी जैसे अपने लाग उदाराण में पड़ा था तो टूडिग्री एलकॉल क्या लिखते हैं आर थी एक और यह आया तूडिग्री एलकॉल पर ठीक है अब इक रिवर्स से हैं मतलब क्या होता है कुछ चेंज यह जाता है व यह है एसी टॉमिए और अब कुछ प्रेरख ध्यान में रखना है एल्यूमिनियम त्रिप्तियक भी टॉक्साइड जेखो इसका सूत्र कैसे लिखते हैं तो तुरुक्यक ऑन्या तो त्रिप्तियक के लिए वह दो कार्मन के साथ में किते हैं सी एस्ट्री चुड़े पर रह अब यह कह रहा है अलुमिनियम तरत्यक बिटॉकसाइड तो यह होगा अलुमिनियम तरत्यक यह त्रीडिकरी कार्बन है और ऑक्सिजन साथ में जुड़ी है तो ब्यूटॉकसाइड के नाम से जाना जाता है अब आप इसको किताब के इसाब से लिखें तो इसको यह निखता हैं देखो सीएस्ट्री कितना है तो सीएस्ट्री का अउल्थराइज है तीक है इसके साथ ऑक्सिजन एक जुड़ा हुआ है कारबन के साथ में तो को अब इस पूरे का क्या लिखेंगे और यह दूश्मियर यह उत्प्रे रख है यह वाला ठीक है ना अब होगा क्या वह देखो इसमें यह होगा है कि यह जो एसीटॉन है यह एसीटॉन बदल जाएगा टू डिगरी एलकोहल के अंदर ठीक है और यह है इसत्ती यहां आ जाएगी मतलब यह आर है ना दुनों इन दौनों और को इसके साथ छोड़ जो जाने यह यह इए बने का देखो आप दियान से को यह बन गया की टॉन मतलब यह जो है ना ऐसी टॉन के साथ में इसकी क्रिया किये तो यह बदर जाएगा प्लस अब यह आर के इस्थान पर दोनों सी एश्टी ले दो तो सी एश्टी सी एच ओएच और यह इसको अभी अपने नाम दिछाता है आईसो प्रॉपिल एल्कोहल समों की इस्तती परिवर्तितों यह बात कि कुछ भी नहीं हुआ है क्या किया हमने देखो यहां से यह दोनों आख यह इसके साथ जोड़ दिए किसके साथ इजह यह यह आर और यह यह दोनों चले गए इजह तीक है और यह जो प्रॉपिल इसके इसके त्वी है दोनों यह और यह वापस का सब्सक्राइब और इसके साथ जड़ गए और शीस ट्री ये जो पहले इसके अंदर जुड़े वेटे वह इसके अंदर आपको ध्यान में रखना है यह अभीग्रिया जो होती है इसको अपन क्या नाम देते हैं ऑपे नौयर आक्सिकरन के नाम से जाना जाता है इसमें आपको उत्प्रेरग कूछा जाता है तो जो प्रेरग का सूत्र भी यार्ट ना है ठीक है तो आप इसका स्क्रेंशॉट लेलो कि और ये तुटह ने हुआ पहले अभी दिक्रिया कॉमसी ऐलकोहल का ऑकसिटनर तो ऑन डिगरी एलकोहल किसमें परिवाथिस होता है टूरी अपने अदर बदलता है तो डूसरी अभी खृ़ आ है अब इसमें सवाल यू कुछते हैं कि क्या होगा जब अल्कोहल की वास्त को रख्त तब्त कॉपर प्रवाइज करते हैं तो इसमें यही लिखा जाता है कि एल्कोहल की वास्त को रख्त तब्त यानि गरम कॉपर पर पांसो तियोत्तर केल्विन ताप पर प्रवाहित करने पर कौन सा अब वन डिग्री और टू डिग्री एल्कोहल की वास्त को अब वन डिग्री एल्कोहल की वास्त को रख्त तो सबसे पहले आम लेंगे आज वन डिग्री अलकोहर ठीक है अब आप क्या कर रहे हो कॉपर उत्परे रखें तो यह कॉपर क्या लिख सकते हैं रख चता हूं अब भी हाइडोजन ही करण हो रहा है यहां से एक हैड़ा क्या है है अब देखो यहां क्या रहा है चाओ इसका हमी है यहां से एक हट्ट गई तो एक हट्टे यह आपशीजन इसके साथ जुड़ेगी तो यह क्या बनती है का भी हाइडोजनी करन करते हैं तो क्या बनता है एल्डी हाइड क्या बनेगा एल्डी हाइड ठीक है आप इसका उजारा लिखा चाहो तो यह ही लिखना पूरा पड़ेगा ध्यान रखेगा और पांसो त्योंतर केलुन ताप अब एक यहां से एक यहां ठीक है एक बना एक यहां से लिखाएड क्या बनता है एक फिटेंदी ठीक है और टू डिग्री अल्कॉल में हमेशा क्या प्राफ्ट होते हैं वह दिखो आप पहले अभी लिखे लेते फिर बताता हूं क्या प्राफ्ट होते तब अभी ग्रिया में टू डिग्री है ना तो यह आर ची एच और यह आर यह टू डिग्री अल्कॉल ठीक है अब आप दिखो हम क्या करें इसको भी कॉपर रख्ट तप्ट कॉपर के उपर प्रवाइज करते हैं पांसो तियों तर कैर्विन ताप अब यहां से एक हाइड्रोजन यहां से टव तो हटा गया है अब देखो पीछे क्या र इसमें और तो है चरथे तो डूर्ट रहां करते हैं तो क्या प्रआप्ट होते हैं और इसमें म्तनी हैं अ क्या और लिख सकते हो तो दोनों आर के इस्थान पर लिख दो CH3 CHOS और यह CH3 ठीक है अब इसका कॉपर रट कप्ट ठीक है पांसो तीज़तर केलिविन ताप अब एक एच यहां से एक एच यहां सेट आओ तो यह बनेगा CH3 प्राफ होता है इसका नाम क्या है क्या नाम आता है ऐसी चौन के नाम से जाना जाता ठीक है तो यह हमारे इसमें इस सवाल क्या पूछेंगे मैं यहां सवाल लिख रहा हूं इस सवाल को आप नोड कर देना साथ में यह आएगा कि एलकोहल की वास्प को जैसे आपको पूछ लिया वन डिग्री एलकोहल की वास्प को रत तक्त कौपर पर प्रवाहित करने पर प्रवाहित करने पर क्या उत्पात प्रांप्त होता है अब भी करिया आप तो यह एक सवाल आपको खुछ करना है और दूसरा सवाल क्वेस्टन नंबर दो यह पहला क्वेस्टन है और क्वेस्टन नंबर दो है पी सी सी का पूरा नाम लिखते हुए इसका सूत्र लिखो और उप्योग कि मतलब इसका अप्योग कहां पर होता है वह भी आपको बताना तो यह दोनों सवाल आप इन दोनों अभिक्रियां मतलब यह पहले अभिक्रिया और दूसरी अभिक्रिया किया यह वाले इस पूरे को लिखने के बार याद रखना सवाल नोट करने आपको गौपी के अंदर सवाल और दोनों बताने ठीक है तो आप इसका स्क्रीन शॉट ले लो ओके और बार मंदर के इस यूट्यूब चैनल को ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब कीजिए का नेक क्लास बहुत इंपोर्टेंट अभिक्रिया है ठीक है ना तो धन्यवाद